कहां से बीच में आ गए? और आपका काम एज अ पॉलिटिकल पार्टी या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या मंदिर बनाना है? इंफ्रास्ट्रक्चर कौन बनाएगा? रोड कौन बनाएगा? अस्पताल कौन बनाएगा? स्कूल कौन बनाएगा? It is not the work of the government to make temples and mosques.
ji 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 जी सुधांशु त्रिवेदी, देखिए आपत्ति तो है और वो घोर आपत्ति है, और आपके आ, साथी बैठे हुए हैं, आपके मित्र, वो कह रहे हैं कि अस्पताल नहीं बनाना चाहिए था, क्या स्कूल नहीं बनाना चाहिए था, और दीपक जलाने से कौन सा उजाला हो रहा है लोगों के जीवन के अंदर?
हमने तो कभी नहीं कहा कि दीपक जलाओ और अपने आप साइंस डेवलप हो जाएगी, मगर बचपन से पढ़ा है चरखा चलाओ अंग्रेज भाग जाएगा, एक गाल पे चाटा मारे दूसरा गाल आगे कर दो अंग्रेज भाग जाएगा। भाग गया था क्या ऐसे?
ऐसे ही भागा था, अहिंसा से।
ऐसे ही भागा था।
आप नहीं माने गांधी को,
मान्यवर, वास्तविकता यह थी कि अगर महात्मा गांधी ने उस चरखे को प्रतीक बनाया था जहां पूरे राष्ट्र की भावनाएं संवेदना के साथ आके जुड़ी और उससे वो एक शक्ति मिली, नैतिक शक्ति कि अंग्रेजों को भगाने में सफल हुए, उसी प्रकार ये दीपक एक प्रतीक है जहां से सभी के मन में एक ज्योति उत्पन्न होती है कि वो खड़े हों राष्ट्र के लिए। मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अभी महंत जी कह रहे थे ना, कुछ लोगों को दीपक की रोशनी नहीं अच्छी लगती, उनको अंधेरा ही अच्छा लगता है, जिनके लिए रामचरितमानस में कहा गया शब्दशः न लिया जाए, सहज पाप प्रिय तामस देहा, जिनके मन में पाप होता है उनकी सहज प्रवृत्ति तामसी वैसे ही होती है। यथा उलूक ही तम पर नेहा, उलूक मतलब उल्लू की जैसे आसक्ति अंधेरे की तरफ होती है, कभी दीपक की तरफ नहीं होती है। वैसे कुछ लोग हैं सिर्फ अंधेरा देखते हैं। अब मैं जवाब देता हूं, इन्होंने बड़ा वाजिब सवाल किया कि ram mandir बनने से क्या हुआ था। जनाब, ram mandir ऐसे नहीं बना है। जब ram mandir बना है उससे पहले चार करोड़ गरीब लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास मिला है। उसमें तीन करोड़ महिलाएं हैं। मैं दावे के साथ कहता हूं जिनका रजिस्ट्री में नाम लिखा हुआ दो हज़ार चौदह से पहले गरीब वर्ग की तीन करोड़ महिलाएं ऐसी नहीं थी जिनका नाम उसमें लिखा हुआ हो।
जी
और आपने कहा इंफ्रास्ट्रक्चर सैंतीस किलोमीटर पर डे की रोड बन रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट में हम इस समय नंबर वन के देश हैं, अमेरिका के से ज्यादा इंफ्रा। अब आइए, पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्थाएं सुन लीजिए, चौथे बड़े स्टॉक एक्सचेंज बने हैं, तीसरे बड़े ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर बने हैं, अरे चांद के अछूते कोने को छूने वाले देश बने हैं। उसके बाद जाके यह ram mandir की स्थिति आई है।
बस बोलते जाएंगे, आप लोग लपेटते जाइए, ये बोलते
और मैं एक और बात, आप बोल रहे थे मैंने बीच में नहीं बोला है,
नहीं, क्या हम चांद पे नहीं गए?
जाएंगे, आप लोग यहां से सुनिए, यहां से निकालिए,
आप भी बोल रहे थे, जाके बच्चों से कहता हूं चेक करिए, चाइना इकोनॉमिक रिसेशन में है। अभी फिच ने रेटिंग जो है उसकी घटा के 5.2 से 4.5 की है, भारत की 5.5 से 6.2 की है।
यस यस
यह अंतर हो रहा है कि कैसे हम करके दिखा रहे हैं और आप करके दिखा रहे हैं।
जी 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 अब आप जी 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 दस सेकंड और, then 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 Vivek Srivastava, I will come to you.
एक लाइन, मगर मैं पूरी बात तो नहीं कह पाया, सुनिए मान्यवर, एक लाइन, एक लाइन। आज की दिवाली क्यों अलग है? ये दिवाली आखिरी दिवाली है।
क्योंकि 2024 का चुनाव आ रहा है।
क्योंकि आखिरी दिवाली क्यों है? क्योंकि भगवान राम के श्री राम लला विराजमान के भव्य मंदिर में स्थापित होने से पहले की अंतिम दीपावली है। क्यों अंतिम दीपावली, मैं क्यों कह रहा हूं यह दीपावली इसलिए महत्वपूर्ण है? आपने कहा पहली दिवाली नहीं थी, हां, किसी जमाने में ताला लगा था। जब हम लोग बचपन में नारा लगाते थे, लोकतंत्र की देखो शान, बंदी बने हुए भगवान। फिर उसके बाद ताला खुला तो हम लोग कहते थे तेरे भी जो मंदिरों पे प्रतिबंध लगा हो तो हिंदू कहलाना हमें छोड़ देना चाहिए। यह स्थिति थी। उसके बाद टाट के छप्पर में रहे भगवान राम, और वो भी अगर फट जाता था तो कोर्ट जाना पड़ता था। और उसके बाद श्री राम लला विराजमान इस केस में खुद पैरोकार थे, शायद आप लोगों को नहीं पता होगा, one of the respondent was Shri Ram Lalla विराजमान। मैं दुनिया में चुनौती से कहता हूं, हमारे ही भगवान एकमात्र हैं जिन्होंने कोर्ट में खड़े होकर अपना मुकदमा खुद लड़ा है और पूरी मर्यादा के साथ, सारी कानूनी वैधताओं के साथ अब जाके मंदिर वो बना है।
अब मैं रिस्पॉन्ड करूंगा
इसलिए मैं कहूंगा एक वो भी दिवाली थी जब उजड़ा हुआ गुलशन था, रोता हुआ माली था, आज महका हुआ गुलशन है, बजती हुई ताली है। एक वो भी दिवाली थी, एक ये भी दिवाली है।
तो एक वो भी दिवाली थी, एक ये भी दिवाली है।
जी।
और आपने बोला कि दीपक जलाना, यही कहा गया ना कि दीपक जलाना सरकारों का काम नहीं है भाई, तो इफ्तारी करना सरकारों का काम होता था जो इफ्तारी करी जाती थी।
भाई आप आप गरीबों को तेल देने के खिलाफ क्यों हैं?
जवाब देना पड़ेगा इसका भी आपको।
21 लाख दिए जला करके तेल जला रहे हो, मिट्टी जला रहे हो।
भैया एक किलो तेल मिल रहा अस्सी करोड़ लोगों को, पता नहीं है क्या
चलिए कोई बात नहीं, सुनते जाइए, सुनते जाइए अभी आगे। इनको यही नहीं मालूम, अब मैं इनको काउंटर कर देता हूं,
तीस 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 ओके ओके सर
इनको नहीं मालूम कि
इनको मालूम नहीं। भाई पहली चीज, महात्मा गांधी का चरखा सिंबॉलिक नहीं था। वो कह रहे थे विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार करो एंड मेक इन इंडिया करो। इनका मेक इन इंडिया नहीं कि मल्टीनेशनल को कह रहे हो आओ और 100% एफडीआई, इनका मेक इन इंडिया नहीं, वो गांधी का मेक इन इंडिया था और चरखा उसका प्रतीक था कि अपना सूत कातो और कपड़ा बनाओ। दूसरी बात, आप ये मुझे बताइए जी बिल्कुल,
अच्छा, एक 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 सवाल का मेरे भी जवाब दीजिए सर। आपने बोला गांधी जी तो चरखे से अंग्रेज भगा रहे थे, वो एक प्रतीक था, और रामलला, नहीं नहीं, मैं आप आपने बोला, आप ही ने बोला कि राम मतलब महात्मा गांधी जब चरखा चला रहे थे तो वो एक प्रतीक था, एक एक सिंबल, सिंबोलिज्म था, उस यही कहा ना आपने, आप ही ने बोला सिंबल था, एक
मैंने नहीं कहा, इन्होंने प्रतीक कहा, मैंने आंदोलन कहा, बिल्कुल नहीं, मैंने नहीं कहा, मैंने कहा स्वदेशी का प्रतीक था,
मतलब
स्वदेशी का प्रतीक था।
स्वदेशी को शुरू करो,
अच्छा ये बताइए, भगवान राम के आगे दीपक जलाना किसी तरह का
मतलब चरखा चलाने से मैनचेस्टर की मिलें बंद हो गई,
बिल्कुल बंद होगी।
प्रतीक नहीं है?
मतलब चरखा चलाने से मैनचेस्टर की मिलें बंद हो गई, लंका शहर की मिलें बंद हो गई।
ये ये गांधी के विरोधी हैं, ये गांधी के विरोधी हैं, शुरू से रहे, किस विचारधारा को फॉलो करते हैं
आजा सुनिए,
जी मैं आ रहा हूं आपके
एक लाइन
मैं बोलना नहीं चाहूंगा।
पास, मैं आपके पास और संजय
बोलूंगा, एक लाइन,
तो गांधी के विरोध से नहीं, गांधी
के पास आऊंगा।
एक लाइन,
को मानने से देश चला है।
अभी गांधी के ऊपर चर्चा नहीं है, राम पर चर्चा है।
एक लाइन। अरे भाई ये कहां आ गए स्वदेशी और विदेशी
गांधी जी भी हे राम ही कहते थे।
ये गांधी विरोध से, ये गांधी विरोध से
पे? ये तो सुनिए,
गांधी, आप जिस
नहीं चलेगा।
अरे सुनिए
गांधी की बात कर रहे हैं,
वहां हे
और सुन लीजिए,
जो जिस जिस आप महात्मा
राम ही लिखा है,
एक मिनट,
गांधी की बात है, वो महात्मा के भी अंतिम शब्द हे राम ही थे सर।
नहीं कोई
हे राम लिखा
तो बस
बात, राम विरोधी कोई
सारी
और सुनिए
नहीं है, राम विरोधी
खत्म करिए। वो गांधी वो
उनका
कोई नहीं है,
गांधी जी भी राम के राम के ही भक्त थे, वो राम के ही भक्त थे गांधी जी भी।
राम विरोधी नहीं, भाजपा विरोधी हैं हम।
अरे ये देश
ये दिवाली,
सुनिए, एक लाइन में कह दूं,
राम का, ये देश राम का, मैं राम का, आप राम के, कहां जाएंगे हम?
ये दिवाली इनके लिए इसलिए खास है। बिल्कुल सुनिए,
अरे भाई भगवान राम, सुनिए,
ओके सर, एक सेकंड, एक सेकंड, एक एक करके।
इनके अब अब सुनिए, मैं बता देता हूं,
महात्मा गांधी का राजनीतिक दर्शन था राम राज्य, रोज का भजन था रघुपति राघव राजा राम, अंतिम शब्द था हे राम। मगर नेशनल और मल्टीनेशनल कहने वाले ये तो देसी पार्टी नहीं है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। कोई जाके चेक कर ले, अपनी पार्टी का नाम बताओ, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, भारतीय जनता पार्टी, यह है भारत की कम्युनिस्ट पार्टी।
कुछ नया बोलिए तो हम बता, आपकी पार्टी का क्या नाम है? तो इंडिया भी तो भारत है, इंडिया भी तो भारत है, इंडिया भारत नहीं है,
दोनों में जमीन आसमान की बात है। हमारा अरे इंडिया भारत नहीं, ये है communist
अरे अब आप शांत होइए ना, अब उनको आने दीजिए।
इंडिया भारत नहीं है भाई।
party of India, Indian communist party नहीं है।
अब इतना डर गए आईएनडीआईए से, आईएनडीआईए की पार्टियों से इतना डर गए
विवेक जी वो आपको फंसा रहे हैं, मैं फिर आपको कॉशियस कर
अच्छा और।
कि कह रहे हैं साहब ये भारत ही नहीं है।
रहा हूं, आपको फंसा दिए हैं। रशीदी साहब, क्या आपको लगता है ये दिवाली वाकई खास है क्योंकि रामलला का मंदिर बन रहा है और चाहे कोई कुछ भी कहे, बीते गत वर्षों में हमने देखा है एक बदलाव आते हुए समाज के अंदर भी। योर रिएक्शन?
देखिए, मुझे याद आता है गांधी जी का वो वक्तव्य जब सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उनके सामने सोमनाथ मंदिर की एक योजना रखी पुनर्निर्माण के लिए, तो गांधी जी ने कहा कि मैं आपका पूर्णतः समर्थन करता हूं और अच्छी योजना है, लेकिन याद रहे इसमें पैसा भक्तों का लगे, राजकोष का नहीं, राजकोष का नहीं। राजकोष समझते हैं आप? हाँ, समझ लीजिएगा इसको, इसको समझ लीजिएगा अच्छी तरह।
सरकारी पैसा।
ये जो भव्य दिवाली है ये राजकोष से हो रही है, इसमें भक्तों का पैसा नहीं है, ये समझ लीजिए आप। अगर उस महात्मा गांधी को, जिस महात्मा गांधी ने एक वस्त्र पहनकर अंग्रेजों को उनके घर तक छोड़ के आए और घुटनों पे ला दिया, उस महात्मा गांधी का मजाक उड़ाते हैं आज बैठ के, जिनकी कोई औकात नहीं, हैसियत नहीं, महात्मा गांधी का मजाक उड़ाते हैं। वो महात्मा गांधी जिसको सारी दुनिया महात्मा गांधी मानती है, आज हर आदमी जो भी चाहे खड़ा होकर मजाक उड़ाना शुरू कर देगा उनका। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, दिवाली जैसे राशिद अलवी ने भी कहा, इसको हर आदमी जानता है। जब से आदमी पैदा होता है, अगर वो हिंदू समाज में है तो वो दिवाली मनाता है, राम के लिए तो मनाता है, किसी और के लिए थोड़ा ही मनाता है, राम के लिए मनाता है। तो इसमें क्या खास है? इसमें सिर्फ ये खास है कि दिवाली को इसलिए बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जा रहा है। हर साल अपना रिकॉर्ड तोड़ते हैं योगी आदित्यनाथ के साहब 5 लाख थे, अब के 11 लाख हैं, अब के 21 लाख हैं, और उसके बाद में पता नहीं 51 लाख हो जाएं। अपना ही रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। क्यों?
आप कह रहे हैं आने।